Okay, so good evening and welcome to the first lecture of Introduction to Graphs. तो ये चैप्टर जो पिछला चैप्टर हमने डेटा हैंडलिंग स्टडी किया था, ठीक है, तो उस चैप्टर का एक तरह से कंटिन्यूएशन भी कर सकते हैं जो ग्राफ का पार्ट है बेसिकली, ठीक है, क्योंकि ग्राफ बेसिकली देखो कहते किसको है, ग्राफ एक तरह का रिप्रेजेंटेशन है डायग्राम के थ्रू, ठीक है, जो एक पर्टिकुलर डेटा को रिप्रेजेंट करता है, ग्राफ उसी को कहते हैं, चाहे वो पिक्चर के थ्रू हो, चाहे वो बार के थ्रू हो, चाहे वो, अ, सर्कल के थ्रू हो, जैसे सर्कल ग्राफ हमने स्टडी किया था, चाहे वो एक लाइन के थ्रू हो, ठीक है, तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है, डेटा रिप्रेजेंट करता है। तो अगर हम पिछले चैप्टर में देखें हमने क्या स्टडी किया था, हमने Bar Graph के बारे में स्टडी किया था। Bar Graph जिसमें हम बार्स को यूज़ करते हैं और बार्स की इक्वल विड्थ होती है और इक्वल विड्थ डिस्टेंस पे वो बनाए जाते हैं, ठीक है। Histogram हमने देखा था कि Histogram group frequency distribution table का बनता है जिसमें बार्स को यूज करते हैं लेकिन उनके बीच में कोई गैप नहीं होता है, ठीक है। इसी तरीके से फिर हमने सर्कल ग्राफ को स्टडी किया था, पाई ग्राफ जो सर्कल ग्राफ था या पाई चार्ट जो था, तो उसमें हमने क्या स्टडी किया था कि एक सर्कल में हम जो है डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, सर्कल में एक डेटा को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो आज उसी के कंटिन्यूएशन में स्टडी करेंगे हम, ठीक है, Line Graph. Okay, Line Graph, ठीक है। Line Graph मतलब the graph which is being represented by using lines, means the graph which is made by using line segments, यानी लाइन सेगमेंट्स को हम यूज करके Graphs को, मीन्स हम, uh, बनाते हैं, ठीक है, जहाँ पे क्या यूज किया जाता है, लाइन सेगमेंट्स यूज की जाती हैं, ठीक है। What it displays basically, a line graph displays, what it displays basically, जहाँ पे हम Line Graph को देखते हैं जिसमें लाइन बना होता है, जहाँ पे एक डेटा को हम देखते हैं that changes continuously over period of time, means it displays the data which changes continuously over period of time.
Okay, which changes continuously over period of time. तो उसको हम Line Graph, जैसे मान लीजिए कि एक टाइम है, जैसे टाइम है फिर एक टेम्परेचर है, जैसे आपने देखा भी होगा कि जब हम वेदर फोरकास्ट में देखते हैं तो ऐसे लिखा होता है 14 डिग्री ऑब्लिक 5 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, मतलब मैक्सिमम 14 डिग्री जाएगा, मिनिमम जो है 5 डिग्री जाएगा टेम्परेचर। तो जाहिर सी बात है ये टेम्परेचर वेरी करता है टाइम, यानी 8 बजे एक टेम्परेचर है, मान लीजिए कि टाइम हम मेंशन कर रहे हैं कि मान लो 6 AM, ठीक है, तो वहाँ पे जो टेम्परेचर है डिग्री सेल्सियस में मान लो 37 डिग्री सेल्सियस 6 बजे, ठीक है, फिर 10 बजे हमने देखा तो 10 बजे मतलब 4 घंटे के गैप पे तो कितना आ गया 40 डिग्री सेल्सियस। फिर उसके बाद 2 बजे हमने देखा, ठीक है, वो भी 4 घंटे के गैप पे, तो कितना आ गया 38 डिग्री सेल्सियस। फिर हमने 6 PM पे देखा, यानी 4 घंटे के गैप पे, 4 आवर्स के गैप पे, तो कितना आ गया 35 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे एक वेरिएशन दिख रहा है। तो अगर हमें इसको रिप्रेजेंट करना हो एक ग्राफ पे, तो वैसे ही एक एक्स एक्सिस बनाया, वाई एक्सिस, तो यहाँ पे हमने क्या मेंशन कर दिया, टाइम। अच्छा, यहाँ पे भी आप जो प्रेजेंटेशन करेंगे वो इक्वल डिस्टेंसेस पे करेंगे, ठीक है। जैसे अब 6 बजे से स्टार्टिंग है, ठीक है, फिर उसके बाद 10 बजे है, फिर 2 बजे है, फिर 6 बजे है, इस टाइप से। तो अब हमने भाई यहाँ पे इसको जैसे 12 बजे मान लिया रात का, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, मान लो चार चार घंटे का गैप है ना, 6 AM से स्टार्टिंग है, ठीक है, तो, तो चलो हम इसको 6 AM कर लेते हैं, ठीक है, 10 AM कर लेते हैं, इसको इसको किंग कर देंगे, 10 AM कर दिया, फिर उसके बाद 2 AM, 2 PM कर दिया, फिर उसके बाद 6 PM कर दिया, लाइक दैट, ठीक है, लेकिन इक्वल इक्वल गैप्स पे रखेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो टेम्परेचर वेरिएशन है, तो मिनिमम कितना है 35, मैक्सिमम कितना है 37, सॉरी 40, ठीक है। तो अब इसमें हम ये भी कर सकते हैं, जैसे 35 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, फिर उसके बाद 36 डिग्री सेल्सियस, फिर उसके बाद यहाँ पे लिख देंगे टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में, ठीक है, 37 डिग्री सेल्सियस, फिर उसके बाद 38, फिर उसके बाद 39, फिर उसके बाद 40, ठीक है। तो 6 बजे टेम्परेचर कितना था 37 यहाँ पे, यानी 6 बजे 37 था, यहाँ पे मार्क कर दिया कि लाइन पे 6 बजे यहाँ पे था 37, ये यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद 10 AM 10 बजे कितना टेम्परेचर था 40, यहाँ पे हमने मार्क कर दिया, ठीक है। 2 बजे कितना था 38, यहाँ पे हमने मार्क कर दिया, ठीक है। 6 बजे कितना था 35, अब देखो 35 है, हमने यहाँ मार्क कर दिया 35 के पास, और 6 बजे, ठीक है, ये हमने मार्क कर दिया। अब जब हम इसको ज्वाइन करेंगे ऐसे स्ट्रेट लाइन से बेसिकली, तो यहाँ से यहाँ मार्क किया, ठीक है, उसके बाद यहाँ से, उसके बाद यहाँ से, ठीक है। तो देखो ये क्या बना हमारा, Line Graph बना। क्या बन गया हमारा, Line Graph, ठीक है। तो जब इस तरीके से जब लाइंस को यूज़ करके हम डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं तो हमारे क्या बनता है, that is line graph, understood. अच्छा देखो यहाँ पे भी किंक की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे इस जगह पे देखो यहाँ ज़ीरो से स्टार्टिंग है तो ये छः बजे है, तो डिफरेंस या तो सेम होना चाहिए, ठीक है। जब हम इसको मार्क करें, अगर नहीं है तो ये भी किंक हो गया और ये भी किंक हो गया। क्यों? क्योंकि देखो ज़ीरो से लेकर थर्टी फाइव के बीच यहाँ पे थर्टी फाइव का गैप है, लेकिन फिर उसके बाद एक एक डिग्री का गैप है, तो यहाँ पे भी किंक की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक ही जगह किंक लगाएं, जैसे मान लो टेम्परेचर में ही लगाएं, ठीक है, और यहाँ पे ना लगाएं, तो आप यहाँ पे जो टाइम है उसको प्रॉपरली लिखें, ठीक है। जैसे ग्राफ पेपर होता है तो ग्राफ में जो स्क्वायर्स बने होते हैं लाइक दैट, ठीक है। तो पता चला हमने ज़ीरो इसको लिया, हमें छः बजे से स्टार्टिंग करनी है, तो कितने कितने का हम गैप ले सकते हैं, देखो मतलब दो दो घंटे का गैप ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टू ए एम कर दिया, फिर फोर ए एम कर दिया, फिर सिक्स ए एम कर दिया, फिर एट ए एम कर दिया, फिर टेन ए एम कर दिया, मतलब इस टाइप से लेंगे तो हमारा ग्राफ यहाँ से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे किंक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बात समझ में आ रही? ठीक है। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि जो एग्जाम्पल्स हैं उनको डिस्कस करें, क्योंकि उसी से इंटरप्रिटेशन करना है।
अब देखो यहाँ पे ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, कह रहा है कि the graph given in figure 15.7, ये वाला जो है, ठीक है, represents the total runs scored by two batsman A and B। तो बैट्समैन ए को डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट किया है ग्राफ में, देखो ये, ठीक है। उसके बाद बैट्समैन बी को सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट किया गया, मतलब ये बैट्समैन ए है और ये बैट्समैन बी है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे देखो मैचेस लिए इन्होंने, मतलब देखो यहाँ पे गौर से देखो तो दो स्क्वायर्स को मिला के फिर वन लिख रहे हैं, फिर अगले दो स्क्वायर्स के बाद टू लिख रहे हैं, फिर नेक्स्ट टू स्क्वायर्स के बाद थ्री लिख रहे हैं। तो देखो कैसे इक्वल गैप्स ले रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट। तो टेन मैचेस तक उन्होंने लिखा, ठीक है। फिर उसके बाद रन स्कोर, तो ये यहाँ पे भी एक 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 वन सेंटीमीटर का जो है उसको टेन रन्स ले रहे हैं, तो ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, वन ट्वेंटी तक जा रहा है, डिपेंडिंग ऑन, जाहिर सी बात है कि जो डेटा अवेलेबल होगा उसके हिसाब से ग्राफ रेडी करेंगे, ठीक है। तो कह रहा है study the graph and answer the following questions. कह रहा है what information is given on the two axis, यानी क्या दोनों एक्सेस पे, यानी ये एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है, तो हम लिखेंगे on X axis number of matches is given, okay, and on y axis the runs scored by the batsman is given, simple, okay. Which line shows the runs scored by batsman A? तो डॉटेड लाइन, यानी जो डॉटेड लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है क्या, बैट्समैन ए को, ठीक है। फिर उसके बाद कह रहा है were the run scored by them same in any match in 2007, यानी दो हज़ार सेवन, दो हज़ार सात में या 2007 में जो मैच खेला गया तो कोई ऐसा मैच था जिसमें दोनों का रन सेम रहा हो? तो देखो अगर मैच वन की बात करें तो दोनों के स्कोर्स अलग-अलग हैं, मैच टू की बात करें दोनों के स्कोर्स अलग-अलग हैं, देखो बैट्समैन ए ये है, बैट्समैन बी है। मैच थ्री की बात करें तो बैट्समैन ए ने जीरो स्कोर किया, बैट्समैन बी ने फिफ्टी रन स्कोर किया। मैच फोर की बात करें तो देखो यहाँ पे बैट्समैन बी भी है और ए भी है, तो मतलब मैच फोर एक तो हो गया इसका आंसर थर्ड का, ठीक है। मैच फोर इसमें दोनों को रन सेम थे, और कहीं पे कोइंसाइड कर रहे हैं नहीं, और कहीं कोइंसाइड नहीं कर रहे, तो इसका मतलब मैच फोर में जो मार्क्स थे, ठीक है, तो कह रहे यस, आंसर होगा यस था, और किस मैच में, फोर्थ मैच में, अंडरस्टूड।
ठीक है। Now coming to the last one, कह रहा है कि among the two batsman who is steadier, मतलब कंसिस्टेंट कौन है, ठीक है, हाउ यू जज इट। तो अगर बैट्समैन ए के ग्राफ को देखोगे तो देखो कभी वो 20 स्कोर कर रहा है, कभी वो 115 स्कोर कर रहा है, फिर जीरो हो जा रहा है, फिर उसके बाद 60, फिर उसके बाद 20, मतलब काफी अप्स एंड डाउन्स हैं बैट्समैन ए, ठीक है। लेकिन अगर बैट्समैन बी की बात करें तो देखो वो स्टील मतलब 60, फिर 40, फिर 50, फिर 50, 60 अगेन, फिर 45, 40, मीन्स जो यहाँ पे अगर बैट्समैन बी को देखो तो उसका जो परफॉर्मेंस है वो क्या है, कंसिस्टेंट है, मतलब कि हाँ वो लगातार कुछ खेला। यहाँ पे क्या है कि कभी बहुत ज़्यादा है, कभी बहुत कम, एकदम जीरो है, फिर थोड़ा है, फिर अचानक से बढ़ता है, फिर डाउन होता है। तो दो बार देखो वो जीरो पे आए हैं बैट्समैन ए। तो बैट्समैन ए का जो ग्राफ है वो स्टीरियर नहीं है, बात समझ में आ रही? He, because through the graph he does not appear to be consistent, इस वजह से बैट्समैन बी ज़्यादा स्टीरियर है एज कंपेयर टू। देखो कैसे हम ग्राफ से, मेन पॉइंट यही है कि ग्राफ से हम कैसे इंफॉर्मेशन को निकालते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर कोई भी डॉट है तो इसका मतलब वो एक्स एक्सिस पे इसको रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई एक्सिस पे जो सामने इसके आएगा उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। Got it? ओके, चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल को डिस्कस करते हैं। एग्जाम्पल 2, ठीक है। अब देखो एग्जाम्पल 2 में क्या बोल रहा है, Graphs are clear, screen clear है?
Okay, तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, the given graphs describes the distance of a car from a city P at different times when it is travelling from city P to city Q। यानी कार है जो सिटी P से सिटी Q तक जा रही है, तो उसके डिस्टेंस को दिखा रहा है डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे, क्योंकि आप डिस्टेंस देखो कभी निगेटिव नहीं हो सकती, डिस्टेंस कभी जीरो नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि अगर एक बॉडी मूव करेगी तो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव रहेगा, प्रोवाइडेड कि बॉडी मूव करे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि विच, uh, मतलब जो कि मतलब ये कह रहा है कि जो P to Q city है वो 350 किलोमीटर अपार्ट है। तो कह रहे स्टडी द ग्राफ, तो यहाँ पे इन्होंने किंग बनाया, क्यों बनाया है, क्योंकि देखो ये 8 बजे से शो कर रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का 8 घंटे का गैप है, लेकिन अब हर स्क्वायर के बाद एक एक घंटे का गैप है, ठीक है, इस वजह से यहाँ पे इन्होंने किंग शो किया है। लेकिन आप वाई एक्सिस पे जाओगे तो डिस्टेंस जहाँ पे शो किया जा रहा है, तो देखो एक जो बड़ा स्क्वायर है, ये बिग स्क्वायर जिसको हम 1 सेंटीमीटर स्क्वायर कहते हैं, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक 50 है, फिर नेक्स्ट 50, फिर नेक्स्ट 50, नेक्स्ट 50, 50, 50, ऐसे करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इक्वल गैप है, तो यहाँ पे किंग की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कह रहा what information is given on the two axis, यानी क्या इंफॉर्मेशन गिवन है, तो on X axis time is given, on Y axis distance travelled by the car is given. Okay, just inform me when you come back. Okay, so coming to the next one, that from where and when did the car begin its journey, यानी कहाँ से और आ, मतलब कब जो है कार ने स्टार्ट किया। तो जाहिर सी बात है car started from P, from city P at 8 AM, 8 बजे कार ने स्टार्ट किया। ये देखो 8 बजे उसकी डिस्टेंस यानी वो यहाँ पे है, मतलब जीरो पे, मतलब कार मूव नहीं की है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, how far did the car go in the first hour, यानी अगले एक घंटे में कार कितनी दूर जाती है। तो अगर एक घंटे के गैप पे देखें तो ये है कि जस्ट सामने डिस्टेंस कितनी है 50 किलोमीटर, तो इसका मतलब इसका आंसर कितना हो जाएगा 50 किलोमीटर, यानी एक घंटे में फर्स्ट आवर में वो 50 किलोमीटर जो है वो ट्रैवल करती है, ठीक है। फिर how far did the car go during the second hour and the third hour, यानी दूसरे घंटे में कितनी दूर जाती है। तो अगर दूसरे घंटे की बात करें, सेकेंड आवर की बात करें, तो वो 150 किलोमीटर ट्रैवल करती है, और अगर थर्ड आवर की बात करें जब से शुरू हुआ है तो वो 200 किलोमीटर ट्रैवल करती है, ठीक है।
तो देखो कैसे हम इंफॉर्मेशन को निकाल रहे हैं। नेक्स्ट, हाउ फार, अच्छा okay, was the speed same during the first 3 hours, how do you know it? तो कह रहे क्या स्पीड सेम थी? तो देखो अगर स्पीड सेम होती तो ग्राफ एकदम स्ट्रेट लाइन बनता, क्योंकि अगर स्पीड सेम होगी तो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर होगा। बात समझ में आ रही? देखो यहाँ पे पहले घंटे में कितना कवर किया, 50 किलोमीटर, फिर अगले घंटे में कितना कवर किया, 100 किलोमीटर, फिर नेक्स्ट में फिर 50 किलोमीटर। तो क्या स्पीड सेम है? फर्स्ट, फर्स्ट आवर में 50 किलोमीटर ट्रैवल किया, सेकेंड आवर में 100 किलोमीटर ट्रैवल किया, थर्ड आवर में फिर 50 किलोमीटर ट्रैवल किया। ठीक है, तो इसका मतलब स्पीड सेम नहीं है क्योंकि डिस्टेंस अलग-अलग कवर हो रही है, क्योंकि अगर स्पीड सेम होगी तो डिस्टेंस सेम कवर होगी, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर तुम गौर से ग्राफ को देखोगे तो देखो ग्राफ ऐसे, देखो ये इसका एंगल है, फिर उसके बाद एंगल चेंज हो रहा है, फिर उसके बाद एंगल चेंज, ये जो ग्राफ का एंगल चेंज हो रहा है ना, ये भी ये शो कर रहा है कि स्पीड सेम नहीं है। गॉट इट? लेकिन एंगल चेंज करें, यहाँ पे हम लिखेंगे because the car is covering unequal distances in equal interval of time, that's why the speed is not same. Understood? Okay, तो यहाँ पे कह रहे हैं कि how far did the car go during the second, and ये वाला हमने कर लिया था। आगे बोल रहा है was the speed same? No, क्योंकि यहाँ पे unequal distances equal interval of time में कवर हो रहा है। ठीक है, did the car stop for some duration at any place? तो ये कह रहा है क्या कार रुकी थी किसी प्लेस पे? तो यस, 11 बजे से 12 बजे के बीच में कार जो है वो रुकी थी। कैसे पता? देखो 11 बजे उसकी डिस्टेंस कितनी थी, 200 किलोमीटर। ठीक है, 12 बजे भी उसकी डिस्टेंस कितनी है, 200 किलोमीटर, मतलब कि डिस्टेंस सेम है। तो yes, the car stopped between 11 AM to 12 noon. Okay, coming to the next one, when did the car reach city Q? Q यानी जो 350 किलोमीटर दूर दूसरा शहर था, दूसरा सिटी था, वहां पे कार कब पहुंची है? तो कार पहुंची है कितने बजे? तो जो यहाँ पे पॉइंट है उस पे हम, क्योंकि टाइम जिस पे रिप्रेजेंट हो रहा है उस पे हम डायरेक्ट परपेंडिकुलर नीचे आएंगे, तो क्या टाइम दे रहा है, 2 PM। ठीक है, तो 2 बजे कार जो है वो पहुंची है सिटी क्यू में। अंडरस्टूड?
ठीक है, now coming to the next example. अच्छा, अब एक्सरसाइज स्टार्ट हो गए 15.1, वन सेकेंड। अब देखो इसमें क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 1 में, कह रहा है the following graph shows the temperature of a patient in a hospital recorded every hour. ठीक है, तो पेशेंट के टेम्परेचर शो कर रहा है, मतलब हर घंटे पे, तो 9 बजे फिर 10 बजे टेम्परेचर लिया गया पेशेंट का, फिर 11, तो एक्स एक्सेस पे टाइम मेंशन है। ठीक है, अब यहाँ पे अगर देखो तो यहाँ पे 9 ए एम है, उससे पहले यहाँ पे ये 0 है, ठीक है, 0 रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, हालांकि यहाँ पे भी किंक होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो है इन्होंने नहीं मेंशन किया ग्राफ में, ऑलरेडी बुक का ही पार्ट है। ठीक है, तो 9 बजे से ले रहे हैं 10, फिर 11, 12, 1, 2, 3 बजे तक, और फिर इस पे टेम्परेचर ले रहे हैं तो 0 से लेकर 34 डिफरेंस ज़्यादा है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसको मैं और इधर शिफ्ट कर देता हूँ, सेम है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ 34 से स्टार्टिंग है, टेम्परेचर वाई एक्सेस पे है। तो कह रहा है what was the patient's temperature at 1 P M, 1 बजे पेशेंट का टेम्परेचर कितना था, बताइए कितना था टेम्परेचर 1 बजे।
यस, एक बजे टेम्परेचर कितना था? 36 और 37 के बीच में आ रहा है, तो आंसर होगा यहाँ पे 36.5। देखो एक बजे यहाँ पे टेम्परेचर है, तो हम ऊपर गए ग्राफ पे, जहाँ पे स्ट्राइक किया, जहाँ इंटरसेक्ट किया, वहाँ से फिर हम वाई एक्सिस पे जाएंगे टेम्परेचर देखने के लिए। Got it? Next, when the patient, when was the patient's temperature 38.5 degree Celsius? Patient का टेम्परेचर 38.5 कब था? तो 38.5 यहाँ पे है, तो अब यहाँ से हम आए ग्राफ पे, जहाँ पे ग्राफ, ग्राफ पे स्ट्राइक करेंगे सीधा नीचे आ जाएंगे टाइम पे। Yes, that is 12 noon. Okay, now coming to the next, क्या बोल रहा है? The patient's temperature was the same two times during the period given. What was these two times? What were these two times? यानी दो बार टेम्परेचर सेम था, तो वो कौन सा टाइम था? देखो टेम्परेचर सेम यहाँ पे था और यहाँ पे था, तो मतलब एक बजे और दो बजे, यानी 1 PM and 2 PM, नहीं 12 नहीं, यहाँ पे ये सेम है ना। फिर कह रहा है what was the temperature at 1:30 PM? 1:30, तो एक बजे ये है, दो बजे ये है, तो 1:30 एक और दो के बीच में आएगा, ठीक है, तो 1:30 यहाँ आएगा, तो सीधा ऊपर जाएंगे और यहाँ पे, तो कितना आ गया 36.5 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। फिर आगे क्या बोल रहे हैं, during which periods did the patient's temperature showed an upward trend, यानी किस पीरियड में एक अपवर्ड ट्रेंड दिखा, मतलब ऊपर की तरफ ग्राफ दिखा, यानी बढ़ा हुआ टेम्परेचर दिखा। तो बढ़ा हुआ टेम्परेचर हमें कब दिखा है? अपवर्ड ट्रेंड जो दिखा है वो 10 बजे से 1 बजे के बीच में, from 10 AM to 1 PM, okay, ठीक है। तो इसी तरह और भी Graphs के क्वेश्चन है, Graphs दिए हुए हैं, उसी से इंटरप्रिटेशन करना है, ठीक है। तो इंशाल्लाह tomorrow we will continue this.
और क्योंकि जो टारगेट है वो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी, क्योंकि thirty first December last working day था, लेकिन चूंकि सिलेबस नहीं कंप्लीटेड था तो twenty fifth January twenty twenty three will be the last working day, मतलब उससे पहले भी ख़त्म हो सकता है, नहीं तो। लेकिन मैं यही कहूँगा रेगुलर रहिए, क्योंकि कभी कभी जैसे कल भी था, दोनों नहीं थे, ना मामून थे ना आप थे, ठीक है, उसके बाद भी एक दो दिन ऐसा हुआ है जहाँ पे नहीं था, तो अगर कोई नहीं रहेगा तो क्लास नहीं हो पाएगी, क्योंकि इससे आगे एक्सटेंड कर तो सकता हूँ मैं, लेकिन it will be very difficult for me, ठीक है। तो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी जो टारगेट है कि ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी तक हम वाइंड अप कर दें आपका कोर्स, उसके बाद अगर कोई डाउट होगा तो उसको पूछ सकते हैं, बाकी जितना कंटेंट है वो रहेगा ही आप लोग के रिवीजन के लिए, वीडियोस भी रहेंगे, नोट्स भी रहेंगे, ठीक है। और टेस्ट ऑर्गेनाइज करेंगे उसको, मैं एक डेट दे दूंगा, एक फाइनल टेस्ट होगा, ठीक है, मैथ्स का और साइंस का, वो डेट आप लोग को शेयर हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे वही चीज़ है कि twenty fifth January will be the last working day, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहूँगा रेगुलर रहिए, रोज़ाना रहिए, ताकि क्लास कंप्लीट हो पाए, वरना फिर कंप्लीट नहीं हो पाएगी, मतलब ये चैप्टर, क्योंकि अगर कोई रहेगा नहीं तो क्लास किसकी होगी। हालांकि थोड़ा सा रह गया, हालांकि इसमें Graphs और ये सारी चीज़ें बनाने के लिए ग्राफ कैसे बनाते हैं ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे ही हम लोग डिस्कस करेंगे, मतलब कैजुअली चीज़ों को जैसे अभी डिस्कस करें इन क्वेश्चन को, कि ठीक है, ताकि ग्राफ इंटरप्रिटेशन हमें आ जाए। ओके, चलिए फिर कल मिलते हैं। Okay then, good bye, take care, अस्सलाम वालेकुम।